जब बात आती है बॉलिवud स्टार्स की तौह हमेशा एक स्टेप आगे ही होते हैं चाहे वो फैशन हो या फिर मेकब और हमारी बी टाउन की लेडीज उसमें सबसे बैस्ट हैं चाहे वह नो मेकप लुख हो या फिर सबसे फैशनिबल और मॉड़न layers हो बट हमारी actresses 2019 के समर ट्रेंज के लिए हमेशा तेयार होती है और अगर आप भी इन स्टार्स की थरा कुछ समर मेकप गोल्स करना चाहते हैं तो ये वीडियो जरूर देखें पर दोस्तों आप शुरू करने से पहले हमारे चानल से लेतिस्ट अपडेट पाने के लिए हमारी चानल आज काई गुरू को सब्सक्राइब करना ना भूले अगर आपके पास फ्लॉले स्किन नहीं है तो आप मेकप से भी उसे छुपा सकती है और ये सिफ पॉसिबल है हर सीजन में रूल करने वाला फॉर नेट्रल लुक से आपको बस अच्छी सी सी क्रीम लगाना है जरा समस्कारा और टिंटिड लिपम कहते हैं आल्या भट से सोनम कपुर सभी ये लुक के फैन है दूसरा समर ट्रेंड है फ्रेश और दूई लुक हम सबको बहुत पसंद आता है कि कैसे दिपिका पदकोन अपना नो मेकप लुक लिए अपने स्किन पर एक्स्ट्रा ग्लो लाती है तो ये लुक च्राइ करने के लिए आपको आपके चीक बोन्स, नोस ब्रेज और फोर आइस पॉप करने के लिए आपको हाइलाइटर लगाना होगा इनर कॉर्नर्स पर और जरा सा न्यूड लाइनर आइस के पास जिससे आपकी आइस वाइड ओपन और फ्रेश लगेगी क्या आपको मालूम है, पॉप अफ कलर बहुत ज़्यादा डिफरेंस ला सकता है लिप कलर जो आपको एक्सपेरिमेंट करना है, आप ये कॉरल लुक के साथ ट्राइ कर सकते है बस आप ऐसा कलर फाइंट करें जो आपकी स्किन को सूट करता है और फिर उसे यूस कीजे आप चाहे तो सेम लिप कलर ब्लश भी लगा सकते है आप तो जानते ही होंगे कि जानवी कपूर का पिंकी पिंक मेकप लुक कितना हिट है ग्लॉसी पिंक लिप, सॉफ्ट पिंक स्मोकी आइस और पिंक बलश कितना प्रिटी दिखता है तो ये मेकप लुक भी सेम है फ्रेश और समर पाटी टाइप लुक वाला बस आपकी आइस को फ्रेश लुक देने के लिए इस पर ब्लैक मसकारा ज़रूर लगाए और ाप रेड़ी है फिर समर लुक के लिए ग्लॉसी लिपस अगर आपको स्लर्टी स्मोकी आइस चाहिए और फिर भी आप चाहते है कि आप फ्रेश लगे तो ये मेकप लुक पॉफेक्ट है आपके लिए ये लुक बैलेंस करने के लिए आपकी स्मोकी आइस के साथ ग्लॉसी न्यूड लिप्स पर लगाए ये मेट की जगा इस तरह आप ज्यादा फ्रेश और समर रेडी लगेंगे तो दोस्तो ये थे कुछ मेकप ट्रेंज आफ बॉलिवुड 2019 आपको कौन साथ लुक या मेकप ट्रेंज पसंद आया वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखे और अगर आपके पास इससे जुड़ी और भी कुछ जानकरी है तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताए और अगर आप सबको हमारे ये वीडियो पसंद आया होगा तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट करें और अगले वीडियो तक के लिए अलविदा दोस्तों धन्यवाद